हेलो इंजीनियर्स, तो कैसे हैं आप सब लोग। आज मैं फिर से आपके सामने लेकर आया हूं एक और ज़बरदस्त वीडियो। आज हम जानेंगे कि एसएस पाइपलाइंस की पंचिंग कैसे करते हैं। तो यहाँ पे हमने diverter की फिक्सिंग ऑलरेडी करी हुई है और पाइपलाइन की फिक्सिंग भी हम ऑलरेडी कर चुके हैं। लेकिन सबसे पहले हमको स्पाउट को diverter के सेंटर में लेकर आना होगा। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि हम प्लम्ब का यूज़ करके diverter के सेंटर में स्पाउट को लेकर आने की कोशिश कर रहे हैं और ये भी मूव हो सकता है क्योंकि जॉइंट्स अभी पंच नहीं हुए हैं, वो फिक्स नहीं हुए हैं। तो यहाँ पे हम स्पाउट को diverter के सेंटर में लेकर आ चुके हैं और मशीन को लगाने के लिए हमें थोड़ी एक्स्ट्रा जगह बनानी होगी ताकि मशीन जॉइंट पर प्रॉपरली फिक्स हो चुके। लेकिन दोस्तों एक चीज़ ध्यान रखें कि मशीन की फिक्सिंग करते टाइम स्पाउट बिल्कुल भी ना हिले। जैसा कि अभी यहाँ पर थोड़ा सा स्पाउट हिल गया है, तो फिर से हमको दोबारा से प्लम्ब की हेल्प से स्पाउट को diverter के बिल्कुल सेंटर में लेकर आना होगा। सेंटर में ले स्पाउट के सेंटर में आने के बाद ही हम पंचिंग मशीन का यूज़ करके जॉइंट को पंच करेंगे। तो अभी हम फिर से स्पाउट को diverter के सेंटर में प्लम्ब की हेल्प से लेके आ रहे हैं और जब ये फिक्स हो जाएगा तभी हम यहाँ पे पंचिंग मशीन का यूज़ करके जॉइंट को पंच कर देंगे। अभी हमारा स्पाउट बिल्कुल diverter के सेंटर में आ चुका है, जैसा कि हमें ड्राइंग में सेंटर लाइन में गिवन था, ऐसा ही हम इसको सेंटर लाइन पर लेकर आ चुके हैं। और अभी हम पंचिंग मशीन की हेल्प से हम जॉइंट को पंच कर रहे हैं। पंच होने के बाद जॉइंट एकदम सील हो जाएगा, हम उसे मूव नहीं कर सकते हैं, ये बिल्कुल सील हो जाएगा, ये बिल्कुल एयर टाइट हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ हमारे स्पाउट के जॉइंट की पंचिंग हो चुकी है। अभी हम diverter के नीचे वाले जॉइंट की पंचिंग करने जा रहे हैं। तो यहाँ पे सेम उसी तरीके से मशीन को फिक्स करके और हमें स्टार्ट कर देना है। तो यहाँ पर भी हमारी पंचिंग हो जाएगी। सारे जॉइंट्स की पंचिंग होना बहुत ज़रूरी है।
दोस्तों जाएगी।
ध्यान रखें कि कोई भी जॉइंट पंच होने से मिस ना रह जाए। और अगर आपको ये देखना है कि कौन से जॉइंट पे पंचिंग हो चुकी है तो आप देख सकते हैं कि ये जो छोटा सा ग्रीन कलर का रिंग आपको दिख रहा है, ये थोड़ा टूटी हुई शेप में हो जाएगा। और उसी के साथ साथ जॉइंट के ऊपर आपको मशीन को लगाने के कुछ निशान भी दिख जाएंगे, जैसा कि आप ऊपर देख सकते हैं रिंग के ऊपर। तो दोस्तों इसी के साथ हम वीडियो को एंड करते हैं। Thank you. Video अच्छा लगा हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।